सो गाइस एपिसोड की शुरुआत होती है जहाँ पर हम देखते हैं पाथ को, जो कि उस मोमेंट के बारे में सोच रहा होता है जब उसकी संताई के साथ लड़ाई हो गई थी और वो संताई से पूछ रहा होता है कि तुम किसे चूज़ करोगे, मुझे या लोमफम को? जिस पर संताई उसे कहता है कि तुम्हें लगता है मुझे ये बताने की ज़रूरत है, तुम पहले से ही जानती हो कि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ। और उस मोमेंट को भी याद कर रहा होता है जब उन दोनों ने ब्रेकअप कर लिया था और वो ये सब सोच सोच के ना बहुत ज़्यादा अपसेट होता है और रो रहा होता है। फिर हम देखते हैं एक हफ्ते बाद यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर सभी से कह रहे होते हैं कि तुम्हारा पिछला प्रोजेक्ट बहुत अच्छा था और अब मैं आपको एक नया असाइनमेंट देने वाला हूँ। इसमें अच्छी बात यह है कि आप किसी मर्जी के साथ टीम अप कर सकते हो, पर जो टॉपिक रहेगा वो होगा मैसेज फ्रॉम your heart. आप सभी फिल्म मेजर में हैं, आप लोगों को अपनी अपनी लव स्टोरी बतानी है, जो तुम फील करते हो वो सब तुम्हें बताना है और अपना टीम बनाओ और उसके बाद अपने टॉपिक पर डिस्कस करो। अगली क्लास में मिलते हैं। और वो वहाँ से चले जाते हैं। थियन और लोमफम एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं। उसके बाद ना थियन का फ्रेंड कहने लगता है कि अब मेरे साथ टीम अप कौन करेगा, थियन तो लोमफम के साथ टीम अप करेगा। जिस पर थियन कहता है नहीं, मैं इसके साथ टीम अप नहीं करने वाला, मैं तुम्हारे साथ टीम अप करूँगा, मैं उसके साथ और काम नहीं करना चाहता। सभी ना लोंगफम की तरफ देखने लगते हैं। लोंगफम भी थियन की तरफ देख रहा होता है। फिर थियन वहाँ से गुस्से में चला जाता है। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं बाओ और संताई को, जो बस स्टॉप पर थे। बारिश हो रही थी, पर इस बार संताई बाओ की बातों को सुन सकता था क्योंकि उस दिन संताई के चिल्लाने के बाद सब कुछ नॉर्मल हो गया था। अब उसे हियरिंग लॉस नहीं है, इसीलिए बारिश हो या ना हो वो सबकी आवाज़, सबकी बातें सुन सकता है। बाओ उसे कह रही होती है कि तुम्हारा हियरिंग लॉस चला गया, लेकिन फिर भी तुम खुश नहीं हो, मुझे तुम्हारा वही हैप्पी फेस वापस चाहिए। फिर बाओ कहती है क्या तुम सच में पात से बात नहीं करना चाहते? संताई कुछ भी नहीं कह रहा होता, जिस पर बाओ चुप हो जाती है और वो सैड हो जाती है। उसके बाद संताई कहता है कि मुझे ज़रूरत नहीं है उससे फिर से बात करने की, एक हफ्ता हो गया और उसने मुझसे बात भी नहीं की, चीज़ें अब ख़त्म हो चुकी हैं और अब मैं फिर से प्यार में धोखा नहीं खाना चाहता, मतलब हर्ट नहीं होना चाहता। बाहो कहती है पर पात तुम्हारा सोलमेट है। संताई कहता है सोलमेट जैसी चीज़ें रियल नहीं होती, मेरे पेरेंट्स ने जब डिवोर्स किया तभी मुझे समझ जाना चाहिए था। बाओ भी सैड हो जाती है। उसके बाद ना संताई बारिश को देख के कहता है क्या बारिश की आवाज़ हमें लोनली फील कराती है? जिस पर बाओ कहती है नहीं। फिर हम देखते हैं बस स्टॉप के पास से ना पात जा रहा होता है अपनी क्लिनिक की तरफ। वो बाओ और संताई को देख लेता है, लेकिन वो संताई की तरफ देखकर उससे बात करने के लिए रुकता नहीं और वहाँ से चला जाता है। उसके बाद हम क्लिनिक में देखते हैं जहाँ पर पात ना सैड होके बैठा होता है। ड्रीम और उसके सभी फ्रेंड्स ना बहुत ज़्यादा अपसेट होते हैं पात को ऐसा देखकर। फिर ड्रीम उसके पास आती है और पात से सीधा ही बोल देती है कि तुम संताई से बात क्यों नहीं कर रहे हो, जिस पर पात अपनी गर्दन हिलाता है, मतलब वो नहीं कर सकता।
ड्रीम कहती है, क्या तुम अभी भी संताई से प्यार करते हो? पाथ कहता है हाँ मैं करता हूँ। उसके बाद ड्रीम कहती है तो, तो तुम्हें बात करने के लिए जाना चाहिए। पाथ कहता है, मैं चाहता हूँ, पर लास्ट टाइम हम सबको पता है कि हमारी फ़ाइट हो गई थी और तब मैं बात करने के लिए ही गया था। ड्रीम कहती है, मैं संताई को समझ सकती हूँ और उसके दिमाग में अभी बहुत कुछ चल रहा होगा। उसने पहली बार तुम्हें इतने गुस्से में देखा था और ऑफ कोर्स वो थोड़ा डर गया होगा और सेकंड टाइम तुम ड्रंक भी थे। तुम्हें फिर से ट्राई करना चाहिए उससे अच्छे से बात करने का। उसके सभी फ्रेंड उसे मोटिवेट करते हैं कि तुम्हें फिर से ट्राई करना चाहिए। तुम दोनों को फिर से एक होने में टाइम लगेगा, पर फिर भी तुम्हें ट्राई करना चाहिए। और अपनी सभी फ्रेंड्स की बातें मानकर पाथ मान जाता है कि वो संताई से बात करने के लिए जाएगा। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं थियन को, जो कि बहुत ज़्यादा सैड होकर बैठा होता है। फिर उसके बाद संताई आता है और कहता है, क्या तुम ठीक हो? थियन कहता है, नहीं, मैं बिल्कुल भी ठीक नहीं हूँ। संताई उसके पास बैठ जाता है और फिर थियन उसे बताता है, मैं लॉन्ग फर्म को पसंद करता हूँ। संताई कहता है, ओह, मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था। फिर थियन रोने लगता है। संताई कहता है, मुझे माफ़ करना। थियन कहता है, इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं थी, मैं लॉन्ग फर्म को पसंद करता हूँ पर वो तुम्हें पसंद करता है। संताई कहता है, पर फिर भी मुझे लगता है मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए, मेरी वजह से तुम्हें कहीं ना कहीं बुरा फील हुआ। थियन कहता है, ठीक है, तो मैं ये कॉफ़ी ले लेता हूँ तुम्हारी माफ़ी के बदले। फिर थियन रोते रोते पूछता है कि उस दिन के बाद तुम्हारा सब कुछ कैसे चल रहा है। उसके बाद संताई उसे बताता है कि मैंने उस दिन के बाद से बात से बात नहीं किया और हमारा ब्रेकअप भी हो गया। थियन कहता है, ओह, ये तो बहुत ज़्यादा बुरी न्यूज़ है, क्या तुम दोनों की लड़ाई हुई थी? संताई कहता है, हाँ, थोड़ी बहुत, एक हफ्ता हो गया है और एक हफ्ते से हम दोनों ने एक दूसरे से बात नहीं किया है। उसके बाद थियन उसे बताता है कि पाथ के फ्रेंड्स ने उसे बताया था और तुम्हारी फ़ोटो सेंड की थी लोमफम के साथ पार्क में, पर फिर भी पाथ आपकी बात पर यकीन करना चाहता था, इसलिए उसने तुम्हें कॉल किया और तुमने उसे कहा कि तुम काम कर रहे हो और वो तुम्हारी बात पर यकीन करना चाहता था, इसीलिए वो तुम्हें देखने के लिए घर आया, पर वहाँ तुम नहीं थे। फिर वो तुम्हें देखने के लिए पार्क गया फुल स्पीड में। संताई उसे thanks कहता है ये सब बताने के लिए और फिर कहता है, अब कुछ भी नहीं हो सकता, अब मुझे इस रियलिटी को ही एक्सेप्ट करना पड़ेगा। थियन कहता है, हाँ, हम दोनों बस यही कर सकते हैं और आपका thanks हमेशा मेरे साथ होने के लिए। संताई भी उसे thanks कहता है। फिर वो दोनों रोते हुए एक दूसरे को हग करते हैं। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं लोमफम को, जो कि संताई का वेट कर रहा होता है। फिर संताई आ जाता है। लोमफम संताई से उस दिन के लिए सॉरी कहता है। संताई कहता है, कोई बात नहीं, मैं तुमसे गुस्सा नहीं हूँ और मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे प्यार को एक्सेप्ट नहीं कर सकता, पर मैं तुम्हारा अच्छा फ्रेंड बनकर रहना चाहता हूँ। फिर लोमफम कहता है, उस दिन के बाद से मैं खुद को समझ पाया हूँ।
आपके लिए मेरी जो फीलिंग्स हैं वो कोई प्यार वाली फीलिंग्स नहीं है, वो सिर्फ इम्प्रेशन और आपकी पर्सनैलिटी है। और दूसरा, आपने मेरी जान बचाई थी। और हाँ, उस दिन के बाद से अब मुझे पता है कि मैं किसे प्यार करता हूँ। संताई कहता है तो फिर तुम्हें ये सब मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, उसे बताओ जिसे तुम प्यार करते हो। और मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ कि तुम्हें तुम्हारा ट्रू लव मिल गया। फिर संताई वहाँ से जाने लगता है, पर जाते जाते वो लोमफम के क्लोज आ जाता है। इसी मोमेंट पे ना पात भी वहाँ पर आ जाता है और संताई को लोमफम के साथ देख लेता है और वो बहुत ज़्यादा अपसेट होता है और वहाँ से चला जाता है। संताई लोमफम से कहता है अगर तुम्हें अपना लव कन्फेस करने में प्रॉब्लम हो तो तुम मेरे पास आ सकते हो, मैं उसे अच्छे से जानता हूँ। शायद संताई को पता है कि लोमफम का ट्रू लव थियन है, उसका भाई। फिर हम पाथ को देखते हैं जिसका फिर से आज दिल टूट गया था और वो बहुत ज़्यादा रो रहा होता है। ड्रीम उसके पास ही होती है और पूछती है क्या तुम सच में रिज़ाइन करने वाले हो? पाथ कहता है हाँ। पाथ का फ्रेंड कहता है पर तुम्हें फिर से सब कुछ शुरू करना होगा। पाथ कहता है मैं यही करना चाहता हूँ, मैं बस अकेले रहना चाहता हूँ। उसके सभी फ्रेंड्स उसे समझाते हैं कि उसे अपने इमोशन की वजह से ऐसी डिसीज़न लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पाथ कहता है ये डिसीज़न मैंने पहले ही ले लिया था और कहता है मैं सोचता हूँ अगर संताई और मैं सोलमेट नहीं होते तो हम कभी साथ नहीं हो, होते। और वो बहुत ज़्यादा रो रहा होता है। उसके सभी फ्रेंड ना उसे हग कर लेते हैं और ये बहुत ही इमोशनल मोमेंट होता है। फिर उसके बाद हम देखते हैं संताई को, जहाँ पर वो अपनी मॉम की वेडिंग पर आया हुआ था। संताई के सभी भाई भी वहाँ पर होते हैं। संताई आता है और अपने भाइयों के पास बैठ जाता है। वो सभी मस्ती कर रहे होते हैं। उसके बाद ना नुआ कहता है संताई मुझे पता लगा तुमने पाथ के साथ ब्रेकअप कर लिया। जैन कहता है ओ मैंने तो पाथ को एक बार भी नहीं देखा था। नुआ कहता है तुम्हारा सोलमेट बॉयफ्रेंड बना फिर भी तुम्हारा ब्रेकअप हो गया। संताई कहता है इतना कुछ होने के बाद भी आपको लगता है कि मुझे सोलमेट जैसी चीज़ों पर विश्वास होना चाहिए। फिर वहाँ संताई के डैड भी आ जाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा खुश थे या खुश लग रहे थे। संताई अपने डैड को देखता है और कहता है अपने सोलमेट के साथ अच्छे से डिवोर्स मतलब ब्रेकअप करने का एक एग्जाम्पल। फिर संताई अपने भाइयों से कहता है तुम लोगों को नहीं लगता कि डैड बहुत ज़्यादा खुश हैं मॉम की न्यू वेडिंग के लिए। उसके बाद ना संताई के डैड भी उन सभी के साथ बैठ जाते हैं। फिर हम देखते हैं संताई की मॉम और उनके होने वाले हस्बैंड को, जहाँ पर जो हस्बैंड होता है ना वो दोनों की लव स्टोरी बता रहा होता है कि कैसे वो जॉब करते करते एक दूसरे से मिले, कैसे उन्हें प्यार हुआ और कैसे अब वो शादी कर रही हैं। उसके बाद संताई की मॉम कहती हैं कि वो अपनी न्यू वेडिंग कर रही हैं, पर यहाँ उनकी फैमिली और बच्चे भी आए हैं और वो हमेशा उनसे प्यार करती रहेंगी, उनका प्यार कम नहीं होगा। संताई को ये सब समझ में नहीं आ रहा होता है कि अगर वो अपनी फैमिली से प्यार करती हैं तो वो नई शादी क्यों कर रही हैं और उन्होंने डैड से डिवोर्स क्यों किया। और फिर वो जैन से कहता है मैं तुम्हारे रूम में रेस्ट करने के लिए जा रहा हूँ, मुझे सर दर्द हो रहा है, और वो वहाँ से जाने लगता है। संताई की मॉम संताई को ऐसे जाते देखकर बहुत ज़्यादा उदास हो जाती हैं। संताई को ऐसे अपसेट देखकर वो भी बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती हैं।
और ये बात उनके न्यू हस्बैंड भी नोटिस करते हैं और वो संताई के मॉम से कहते हैं कि तुम्हें संताई से बात करने के लिए जाना चाहिए, अगर वो ऐसे ही कंफ्यूज रहा तो हम शादी नहीं कर पाएंगे। अब संताई मेरा भी बच्चा है, इसीलिए हमें उसे ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए। तुम्हें और वरुण को दोनों को मिलकर उससे बात करनी चाहिए। उसके बाद ना संताई के डैड और मॉम संताई के पास जाते हैं उससे बात करने के लिए। संताई के डैड कहते हैं तुम्हें अब कैसा लग रहा है? संताई कहता है मैं ठीक हूँ। फिर उसके डैड कहते हैं क्या तुम्हें हम दोनों से कोई बात करनी है? संताई कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं करता। फिर संताई के डैड कहते हैं हम नहीं चाहते थे कि हमारी लाइफ की प्रॉब्लम हम तुम्हें बताएं जिससे तुम्हारी लाइफ पर भी फ़र्क पड़े। संताई की मॉम कहती हैं स्पेशली तुम्हें जिसे हमारी तरह हियरिंग लॉस है। संताई के डैड कहते हैं संताई तुम्हें याद होगा मैंने एक बार तुम्हें कहा था कि मैं तुम्हारी मॉम से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। ये बात मैंने झूठ नहीं कही थी, ये सच है और मैं ही नहीं तुम्हारी मॉम भी मुझे प्यार करती है। संताई कहता है फिर आपने डिवोर्स क्यों किया? फिर संताई के डैड कहते हैं शादी और प्यार में सिर्फ प्यार ही काफ़ी नहीं होता है। फिर हमें पास्ट का एक सीन दिखाया जाता है जहाँ पर संताई के डैड ना ट्रिप पर जाने के लिए पैकिंग कर रहे होते हैं और दूसरी तरफ संताई की मॉम अपने काम के लिए जा रही होती हैं। संताई के डैड कहते हैं तुम्हें याद है ना आज हमें ट्रिप के लिए जाना है। संताई की मॉम कहती है मुझे बहुत ज़्यादा अर्जेंट काम है, मुझे माफ़ करना, इस बार मैं नहीं जा पाऊँगी। संताई के डैड को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और वो कहते हैं तुम्हारे बच्चों को तुम्हारे टाइम की ज़रूरत है, तुम्हें अपने बच्चों के साथ भी टाइम को स्पेंड करना चाहिए। संताई की मॉम कहती है मैंने कभी नहीं सुना हमारे बच्चे ऐसे कुछ डिमांड कर रहे हों, ये सिर्फ तुम हो जो ये सब सोचते हो। मुझे मेरे बच्चों के लिए पैसे कमाने हैं ताकि फ्यूचर में उन्हें कोई भी प्रॉब्लम ना हो, वो अच्छे से अपनी स्टडी कंप्लीट कर पाएँ। और मुझे ऐसा लगता है कि हमें अलग हो जाना चाहिए क्योंकि इस वक्त जो तुम मुझसे चाहते हो मैं तुम्हें नहीं दे सकती। अगर आज हमारा पैचअप हो भी जाता है तो कल हम फिर से झगड़ेंगे और ऐसा ही चलता रहेगा। संताई के डैड कहते हैं ठीक है अगर तुम ऐसा चाहती हो। फिर हम प्रेजेंट में देखते हैं संताई के डैड कहते हैं संताई हम उस टाइम अलग नहीं हुए थे, पूरे एक साल तक हमने बात करने का ट्राई किया पर फेल हो गए हम। हम दोनों अलग ज़रूर हुए थे लेकिन हमारा गोल सेम था, तुम सबको खुश रखना, तुम सबको प्यार करना। फिर संताई की मॉम कहती हैं कि हमारा डिवोर्स ज़रूर हुआ है पर हम अभी भी सोलमेट हैं और हमेशा रहेंगे। जब भी बारिश होती है हम एक दूसरे से बात करते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कि जब भी बारिश होती है तो वो दोनों एक दूसरे से बातें करती हैं अपने बच्चों के बारे में और अपने डिवोर्स के डिसीज़न के बारे में। फिर प्रेजेंट में हम देखते हैं संताई की मॉम कहती हैं प्यार दो लोगों के बीच होता है पर वो डेस्टिनी नहीं होता। हम कपल थे, हमारी लाइफ की ये बहुत प्रीशियस मेमोरीज़ हैं। संताई समझ जाता है अपने पेरेंट्स के डिसीज़न को और वो सॉरी कहता है। उसके डैड कहते हैं हम तुमसे कभी भी गुस्सा नहीं थे। और फिर वहाँ पर सभी आ जाती हैं, यानी संताई के सभी भाई और संताई के मॉम के न्यू हस्बैंड। फिर संताई अपने मॉम डैड से कहता है, प्लीज़ एक दूसरे को कभी भी अलग मत करना, मतलब अकेला मत छोड़ना। और फिर सभी एक दूसरे को हक करते हैं, मतलब फैमिली हक करते हैं। संताई के डैड संताई से कहते हैं, मुझे पता है तुम्हारा पाथ से ब्रेकअप हो गया है, मैं तुम्हें बस इतना कहना चाहता हूँ कि जब हमें हमारा ट्रू वन मिल जाता है तो हमें उसे रखना भी आना चाहिए। संताई अपने डैड को थैंक्स कहता है और दोनों एक दूसरे को हक करते हैं। और इसी के साथ ये एपिसोड एंड होता है। इसका लास्ट एपिसोड मैं जल्दी ही शेयर करूँगी।